नमस्कार, Yalsar.com में आप सभी का स्वागत है। साक्षात्कार सिंह 702। आज हमारे साथ हैं गोपाल सिंह शेखावत, गांव है सेवद बड़ी। तो जयराम जी साहब, जय माता जी हैं।
राम राम साहब, जय माता से।
तो टाइम देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद है। आगे बढ़ना से पहले नियम सत्य बता दूं, तो वीडियो Yalsar.com संपत्ति रह लो, इन जो कुछ गलत है जिम्मेदार हो, ये कोई व्यवसाय पे मैं लिखित में कोई बोलो, ये बार पर इंटरनेट पर एडिट के अपलोड करते फॉलो, ठीक है।
हम्म।
तो शुरू करा परिवार से। आपने माता पिता का नाम?
हमारे पिताजी का नाम श्यान सिंह जी है, माता का नाम गेंद कंवर है।
गेंद कंवर, ठीक।
जी।
और दादाजी को, दादी जी को?
मेरे दादाजी का नाम था श्रीमान शोभक सिंह जी और दादी का नाम है ये सलाब कंवर।
हम्म। सैलाब कंवर कोई विशेष परिवार में कोई इतिहास या हमारे पुराना जमाना भटका यहाँ हाँ यहाँ कहीं बताया करें, अठा आया यहाँ आया।
जी नहीं। देखो, अपना जो इतिहास है ये वैसे राजधानी जो थी अमृतसर थी।
हम्म हम्म
अमृतसर से निकलने के बाद में हमारे जो दादा परदादा जो काफ़ी पीढ़ियाँ पहले थे वो यहाँ कासली आए थे।
हम्म अच्छा।
कासली के बाद में यहाँ हम यहाँ सेवद आए हुए हैं, जो सीकर के पास कासली है वहीं आए थे पहले।
हम्म, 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 हम्म। तो नाना जी नानी जी को नाम?
हाँ, मेरे नाना जी, मेरा वैसे ननियाल है चूरू जिला में, सालासर के पास में है डूंगरास गांव।
चूरू जिलम, डूंगरास। अच्छा।
जी, मेरा नाना जी का नाम प्रेम सिंह जी था और नानी जी का नाम चंद्र कंवर था।
हम्म हम्म। चंद्र कंवर, ठीक।
जी।
सासर कौन सी जगह है?
ससुराल है ये तोशिना के पास में है, इंदौका की ढाणी, वैसे उसको दीपनगर भी कहते हैं।
अच्छा। ससुरा नाम?
मेरे ससुरा जी का नाम अगर सिंह जी है और सासू जी का नाम राम कुमार,
राम कुंवर है कि राम कुंवर?
राम कंवर जी।
राम कंवर, ठीक। और धर्मपत्नी का नाम?
सुरज्ञान कंवर है पत्नी का नाम जी।
सुरज्ञान कंवर। और टाबर कथा ही
दो ही बच्चे हैं सर हमारे।
तो नाम?
बड़े, बड़ा जो पुत्र है उसका नाम विक्रम सिंह जी है और छोटे वाला पवन सिंह है।
हम्म पवन सिंह, ठीक है। तो पढ़ाई लिखाई घना तक करी है?
मैंने, मैं मात्र टेंथ पास हूँ, पारिवारिक परिस्थिति के हिसाब से ज़्यादा आगे नहीं पढ़ पाया।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, बहन भाई कितना है?
तीन तो बहन है और तीन ही भाई हैं हम।
हम्म हम्म। नाम सका?
मेरे बड़े भाई का नाम छत्तू सिंह जी था जो स्वर्गवास हो गया उनका, छोटा का सज्जन सिंह जी, और मेरी बहन है संतोष कंवर, कमल कंवर और मदन कंवर, और मैं सबसे छोटा हूँ गोपाल सिंह, सबसे, हाँ सबसे छोटा मैं हूँ।
हम्म ठीक। तो सब छोटा होते हैं, नान्या होते <laughs> तो जना बाद कमाए दसवीं तक पढ़िया कटे पढ़िया दसवीं सेवद में क्या?
हाँ जी। जी। नहीं नहीं, पहले पाँचवीं तक की जो क्लास थी वो तो बड़ी सेवद में ही, यहाँ का प्राथमिक प्राथमिक विद्यालय था उस टाइम।
हम्म हम्म
और वहाँ से फिर दीपरा राजा जी है हमारे पास, दीपरा कल्याण जिसको बोलते हैं, दरबार कल्याण सिंह जी का गांव भी है, वहाँ मैंने दसवीं तक पढ़ाई की थी।
हम्म। अच्छा अच्छा अच्छा।
नाइन्टी सेवन एट के अंदर दसवीं पास की थी।
हम्म, क्या साल का हुआ थे आप?
मैं एक नौ उन्नीस सौ तिरासी का मेरा जन्म है।
अच्छा अच्छा अच्छा। तो कोई भाला वोला बनाया क्या?
नहीं नहीं, वैसे तो जीवन में बायला दोस्त है वो तो सब सभी दोस्त ही हैं, लेकिन वैसे कोई विशेष नहीं बनाया क्योंकि ऐसी परिस्थिति ऐसा सिस्टम ही नहीं था कि इस क्षेत्र में चला जाऊं।
हम्म हम्म हम्म। विशेष कोनी सही रुचि भी अलग अलग रहे।
हाँ
तो को प्रति टाइम का प्रिय गुरुजी थारे याद में तो?
हाँ, गुरुजी थे। मैं प्राथमिक विद्यालय में यहाँ पढ़ते थे तो ये फागड़वा के थे, दुर्गाराम जी कुमावत है, काफ़ी बुजुर्ग थे, अच्छे थे, काफ़ी मारते भी थे, प्लेसमेंट भी अच्छा देते था, तो वो हमें याद है।
हम्म हम्म। बढ़िया। अच्छा अच्छा याद
फिर दीपुरा में पढ़ रहे थे, यहाँ विजयपुरा है पास में ही, चौथमल जी शर्मा नाम करके गुरुजी हैं, वो भी बहुत ही बुजुर्ग थे और काफ़ी हंसी मजाक भी कर लेते थे और जब गुस्सा आता था तो खूब मारते भी थे, वो हमारी प्रिय थी।
हम्म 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 हम्म। तो यहाँ बताओ कि थे कटे घूमबा भी गया कि हिंदुस्तान में या बाहर भी गया?
नहीं सर, मैंने अभी तक राजस्थान के सिवाय कहीं नहीं गया।
हम्म हम्म हम्म।
शुरुआत यहाँ ही मैं गांव के अंदर ही कार्य कर रहा हूँ ना।
अच्छा अच्छा। तो क्या क्या खोटा कढ़ाई कर ली बिजनेस में, क्या क्या भाई खेती बाड़ी आपने खेती कितना बीघा है?
खेती देखो, वैसे मेरे पिताजी की ज़मीन थी छत्तीस बीघा।
छत्तीस बीघा।
हाँ, अब हम तीन भाई हैं, तीनों अलग अलग हैं, तो बारह बारह तेरह तेरह बीघा ज़मीन है।
बराबर हम्म हम्म हम्म। तो खेती के माए आपने जहाँ गांव को पानी कतो कर रखो नीचे?
देखो पानी की स्थिति तो अभी दो तीन साल से तो काफ़ी विकट हो गई है, पानी यहाँ है नहीं।
कति टूटी चाल जाए?
अब टूटे हमारे कई जगह तो आठ दस आठ दस से ज़्यादा टूटी चलती नहीं है, पानी बहुत ही नीचा चला गया, परेशानी है।
बहुत कम चले गया, फ्लोराइड भी आ गया ना पानी।
हाँ, फ्लोराइड बहुत ज़्यादा हो गया, पानी की समस्या है अब वाले टाइम में बहुत ही समस्या उसी।
हम्म हम्म हम्म। तो सरपंच ने पकड़े को नहीं क्या?
सरपंच क्या करते हैं इसमें?
<laughs> क्या कर कोई योजना ले आओगे थे मिलर को नेताजी हो।
नहीं नहीं, योजना तो देखिए अब ऐसा है कि सरपंच जी तो चलो गांव की जो व्यवस्था है उसके तरफ वो ध्यान देते हैं, लेकिन फिर भी आगे से जो योजना चलती है वो आए तब है ना।
हाँ हाँ हाँ, बड़ी बड़े स्तर बड़े स्तर पर सरपंच।
कोई जल संबंधित कोई बड़ी यहाँ कोई नहर वगैरह आ जाए, पानी की व्यवस्था हो जाए तो ठीक है।
हम्म हम्म। नहीं तो कहीं बाजी की बठिन आवाज़ की बिम भी के मरेड़ा ढांडा जानवर केमिकल को पानी फेंकटा को बड़ो सुगल है।
देखो बात तो गवर्नमेंट की अव्यवस्था है, जब जो भी कार्य है उसमें ध्यान देना चाहिए, साफ सफाई को भी ध्यान रखना चाहिए, जो चीज़ें चल रही है की तरफ गवर्नमेंट ध्यान देना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, तो क्या क्या व्यवसाय कर लिया था अब तक बताओ दें।
देखो मैं उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे में टेंथ पास की थी।
हम्म हम्म।
उसके बाद में परिस्थिति ये थी कि हमारी जो पीछे की पारिवारिक परिस्थिति थी वो काफ़ी गरीबी स्थिति थी।
हम्म
हमारे पिताजी थे बिल्कुल अनपढ़ थे, कुआ ट्यूबवेल था नहीं, सिर्फ ये जो भगवान पर ही निर्भर होते थे खाने के लिए।
हम्म हम्म
बारह महीने का अनाज भी यहाँ होता था नहीं।
हम्म हम्म
हम तीन चार पाँच छः भाण भाई थे, उनको बड़ी मुश्किल से उन्होंने पाल करके बड़ा किया है। बाकी जो हमारे बड़े भाई हैं वो तो शिक्षा भी नहीं ले पाए।
हम्म हम्म हम्म
मैंने ज़रूर टेंथ तक के शिक्षा ली है। तो उसमें सबसे बड़ी परेशानी ये थी कि पढ़ाई की दसवीं पास करने के बाद में घर की परिस्थिति को देख करके मैंने सोचा भाई अब तो कुछ हमें करना पड़ेगा। तो फिर सबसे पहले मैंने दुकानदारी की थी साइकिल रिपेयर की।
अच्छा अच्छा।
साइकिल रिपेयर की दुकानदारी जिस टाइम मैंने की थी उस टाइम हमारी परिस्थिति ये थी कि घर से सौ दो सौ रुपये भी मेरे को मिलते नहीं थे कि अब आप ये पैसे ले ले जाओ घर से या कोई धंधो कर लिया।
हम्म हम्म
तो तीन दिन तक सीकर बजरी के ट्रक छान करके, जो बजरी के टेंडर लेकर के जो सीकर में गया, सीकर जा करके एक बंदा मेरे साथ और था जो भी वो फौजी बन गया बाद में, बजरंग लाल जी थे जाखला के, आज वो फौज से रिटायरमेंट भी हो गए हैं, वो भी मेरे साथ थे।
हम्म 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 अच्छा अच्छा। हम्म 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 हम्म
हम दोनों वहाँ बाज़ार के अंदर बजरी के ट्रक छान छान करके और एक सौ तीस रुपये लेके आया था मैं चार दिन से।
हम्म हम्म अच्छा। मौज कर ली। हम्म
एक सौ तीस रुपये से मैंने मेरा दुकानदारी स्टार्ट की थी। एक सौ तीस रुपये से वो जैसे सुलेशन वगैरह है, पंचर निकाले का आइटम उटम कुछ लेकर के आकर के फागड़वा में सबसे पहले दुकानदारी स्टार्ट की।
हम्म हम्म हम्म
बारह महीने तक वहाँ काम किया, धीरे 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 एडजस्टमेंट हुआ। उसके बाद मैं बड़ी सेवद के अंदर मैं आया। बड़ी सेवद में मेरे काका जी हैं नारायण सिंह जी, उसका पुत्र के दुकान थी, उस दुकान को मैंने किराया लेके वहाँ कार्य किया पाँच साल तक।
हम्म
वो काम करते करते काफ़ी परिश्रम मेहनत करके रात दिन एक की लगभग लगभग मान लो का आधो काड़ू आयो जना वो कुछ परिस्थिति सुधार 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 हुई।
हम्म हम्म हम्म
होने के बाद में धीरे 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 फिर साइकिल की जगह परिस्थिति वह धीरे धीरे होगी खत्म, धंधोबाड़ी कुछ ही रहे नहीं उनको के करा।
खत्म हो गया हाँ।
फिर कोई पास में ही फोटोग्राफी संबंधित कार्य एक बंदो करतो, वो बोले यार वो थारा या तो इम तो कोई धंधो को नहीं, कोई नहीं कर लो, तो ये फोटोग्राफी लाइन में आ जाओ। फिर मैं मतलब फोटोग्राफी लाइन में आयो, तो फोटोग्राफी लाइन में मैं आगो दो हज़ार पाँच में, दो हज़ार पाँच से लेकर के और दो हज़ार ये मान लो आप बीस तक मैंने फोटोग्राफी का काम किया है, बीस तक फोटोग्राफी का काम।
हम्म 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 हम्म
उसके बाद मैं उस क्षेत्र में भी मेरे को ज़्यादा कुछ नहीं दिखाई दिया। आज मेरे जो बिजली की दुकान है, इलेक्ट्रिक का दुकान है वहाँ, और खेती बाड़ी का काम भी करता हूँ।
हम्म
खेती बाड़ी करते हैं, वो दुकान संभालते हैं, यही काम है हमारा।
तो जी हाँ मज़ा करा जी हाँ <clears throat> पहले थोड़ा दुकान खोली ना क्या ग्राहक ने भाई साहब चेपो दे चेपो दे दिया अब जो फ़ोटो खींच वाले भाई तेरे फ़ोटो खींच तेरे फ़ोटो खींच दिया
नहीं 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 नहीं, वो तो है, लेकिन उस टाइम पर मज़ा मज़ा वाली वो बात तो थी नहीं। परिस्थिति को देख करके दिन भर देखते रहते थे, कोई आ जाए दो रुपया दे जाए। अब उस टाइम क्या पंचर के पैसे कितने थे, मात्र पचास पैसे पंचर के मिलते थे।
हम्म हाँ हाँ पचास
पचास पैसे, फिर रुपया हुआ, फिर डेढ़ रुपया हुआ, दो रुपये के बाद हुआ तब तक मैंने कार्य किया है।
हम्म हम्म हम्म
दो रुपये में पंचर निकालते थे, रिपेयर पूरी साइकिल की रिपेयर होती थी, उस रिपेयर को हम करते थे तो हमें पचास रुपये मिलते थे। अब देख लो।
हम्म हम्म हम्म। नहीं टाइम की अलग बात है जी।
हाँ, वो समय की बात।
पर बत्ता भी लोगों देबन के बत्ता भी देबन कटें
नहीं नहीं, वो परिस्थिति की बात है साहब।
तो अब जी <clears throat> तो अब जी दुकान संभाला था टाबर संभाला कि फोटोग्राफी वाला?
हाँ, मेरा बच्चा है, जो बड़े वाला बच्चा है, वो वैसे ग्रेजुएशन कर ली है, ग्रेजुएशन के बाद में अभी बीए बीएड भी कर ली है।
हम्म हम्म हम्म
अब देखो, सबसे बड़ी समस्या ये है कि सरकारी जॉब या कोई नौकरी मिलना तो इतनी बेरोजगारी फैल गई कि बड़ी मुश्किल है।
हम्म। टाबरा नाम क्या कहता है?
मेरा बड़े बेटा का नाम है विक्रम सिंह शेखावत, पवन सिंह।
हाँ छोट के को? पवन पवन तो क्या करा है?
पवन सिंह तो अभी तैयारी कर रहे हैं, आरएस की तैयारी कर रहा है वो जयपुर में।
अच्छा अच्छा और विक्रम सिंह दुकान में ठीक है।
हाँ जी,
अब ये बताओ थारा गाँव है वो सेवद बड़ी है ना?
हाँ जी।
इस सेवद बड़ी का मैं राजनीतिक सीख है यहाँ मतलब लोग एक तरफा ही लोग हम खेचातान है कि यहाँ चुनाव सरपंच आना
देखो, हमारे गांव की ये चीज़ तो एक खासियत है, आपने बहुत ही बढ़िया बात पूछी है।
हम्म हम्म
हमारे गांव में यही रहता है कि जब चुनाव संबंधित टाइम आता है, चुनाव होता है, उस टाइम पर चलो दो गुट होते हैं, चुनाव लड़ते हैं दोनों साइड, लेकिन उसके बाद में चुनाव खत्म होने के बाद में सब एक है, किसी भी प्रकार की द्वेषता हमारे गांव में है नहीं।
हम्म हम्म नहीं है।
ये बड़ी सेवत की खासियत है।
अच्छा सेवद बड़ी में और क्या खास चीज़ें जैसे कि बड़ा हॉस्पिटल हो या कोई बड़ा भामाशाह हो या कोई ऊँची नौकरी में हो कोई बिजनेसमैन ऊँचा हो कोई ऐसा कोई?
देखिए, यहाँ हॉस्पिटल संबंधित तो जो वैसे सरकारी तो कोई है नहीं, प्राइवेट हॉस्पिटल कर रखे हैं, जैसे खंडेलवाल हॉस्पिटल है, ये बाहर वो झुंझुनू जिला के हैं, यहाँ आकर के बस गए, अब तो सेवत गए हो गए।
हम्म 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 अच्छा अच्छा। हम्म हम्म हम्म
और यहाँ कॉलेजें है, प्राइवेट कॉलेजें काफ़ी है।
हम्म हम्म। कोई जैसे प्राचीन मंदिर हो कोई कोई ऐतिहासिक महत्व है कोई?
नहीं नहीं, बड़ी सेवत में एक ऐतिहासिक महत्व, सबसे बड़ा महत्व ये है कि हमारी जो ये कन्या पाठशाला है उसके पास में ही जो भीड़ है, इस भीड़ के अंदर एक ऊंची, आपने देखा हो तो एक ऊंचा मंदिर बना हुआ है, वहाँ एक तो मज़ार है पीर जी महाराज की, रामदेव बाबा पीर और हाजम पीर, जो कि मुस्लिम धर्म से आते हैं, उनकी यहाँ मज़ार बनी हुई है।
हम्म हम्म अच्छा। हम्म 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 अच्छा।
अब इतिहास ये बता रहा है कि काफ़ी दिनों पहले कोई ये पांच पीर थे, वो वहाँ से निकले, यहाँ आए। एक तो ये ओगड़ पीर है और एक यहाँ कोई मतलब सर कटा हुआ कोई यहाँ लाश गिरी थी, उसके बाद में वहाँ उसकी मज़ार बनी है।
हम्म अच्छा।
तो हिंदू लोग या मुस्लिम तो है नहीं, लेकिन फिर भी आस्था का प्रतीक इतना है कि हिंदू लोग भी उन मज़ार पर भी जाते हैं और रामदेव जी महाराज है।
हम्म हम्म। हमारे पास में थोड़ा सा वहाँ भी ऐसा ये मुस्लिम नहीं है गाँव में, लेकिन फिर भी।
हाँ हाँ।
तो एक बात मुझे समझाएं कि ये जो आपने बताया ना सिर कटने वाली बात कि सिर कटा हुआ आ गया, घोड़े पर सवार था, दो औरतों ने देखा अरे देखो इसका तो सिर नहीं है, फिर वो अचानक गिर गया, ऐसी बातें जो है ना ये लोकोक्ति एक जगह हो सकती है, दो जगह।
हम्म हम्म
मैंने ऐसी दस जगह तो मैंने सुन ली कुछ कुछ गाँव में।
हम्म
हमारे गांव में एक आदमी आया, घोड़े पर चढ़ा हुआ था और सिर कटा हुआ था और औरतों ने देखा घड़ा पर पा, ना पानी लेकर आ रही थी तो देखा वो गिर गया, ऐसा ऐसा हुई।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये घटना कौन से गांव में सत्य हुई तो पता नहीं, लेकिन सब गांव में एक सी कहानी है लगभग। कुछ।
नहीं नहीं नहीं, वो बात तो आपकी सही है, लेकिन कुछ तथ्य आधारित सिस्टम है, इसके आधार पर ये बातें आप तो अपन तो सुनते हैं भाई, हम लोगों ने तो देखा नहीं है कि उस टाइम पर क्या है, उस टाइम जन्मे नहीं हुआ, लेकिन जो हमें बुजुर्ग लोग बताते हैं, गांव के लोग बताते हैं, यहाँ ऐसा था।
हम्म
हमें तो ये भी बताया जा रहा है कि इस मंदिर के अंदर रात को मतलब चिराग दिखती थी, जब रात के गांव में रात में चिराग घूमती थी चारों तरफ लोग है, बुजुर्ग बता रहे हैं।
हम्म हम्म।
यहाँ एक संत हुए थे बहुत बड़े, कठोरनाथ जी महाराज नाम था उनका, इतने बड़े संत थे कि वचन सिद्धि थे वो।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा।
वो हर जगह मतलब इतना ही था उसका, जो लेने का, जो भिक्षा लेने के लिए आते थे वो तीन अलग लगाते थे, अलग अलग तीन में किसी ने भिक्षा डाल दिया तो डाल दिया, नहीं डाला तो चले गए।
हम्म।
ऐसे संत थे।
कोई बात। हम्म हम्म हम्म।
हमारे पिताजी को उसने आशीर्वाद दिया था।
अच्छा, एक बात ये बताएं कि आदमी के मन में ये रहता है मैंने जीवन में ये काम नहीं किया, इस चीज़ की प्राप्ति नहीं की, या इस चीज़ का एहसास मुझे नहीं हुआ, तो अम, चाहे भक्ति में हो, चाहे राजनीति में हो, ठीक है, चाहे व्यवसाय में हो, आपको कोई मलाल है?
हम्म। नहीं नहीं नहीं, मुझे वैसा नहीं है। ऐसा है कि मैं काफ़ी संघर्षशील जीवन जी करके, काफ़ी संघर्ष करके, और मैं आज जिस मुकाम जिस क्षेत्र में हूँ अपने अपने हिसाब से मैं संतुष्ट हूँ।
हम्म। संतुष्ट हो ना?
ज़्यादा मैं ये नहीं चाहता कि हो जाए ऐसा तो कोई कितना ही बड़ा हो जाए, कुछ भी हो जाए।
तो <clears throat> जो आदमी क्या होता है, अधिकांश राजनीति के जो होता है ज़मीन से उठे होते हैं ना, मेहनत कर करके, तो आपका भी कोई राजनीति में रुझान है?
जी हाँ। देखिए, मैं राजनीतिक क्षेत्र में वैसे तो पहले पहले तो ये है कि परिस्थिति जो उठने के बाद मेरा सेवा भाव का जो हमेशा से ही रहा है।
हम्म हम्म।
मैंने इस मंदिर के अंदर, यहाँ हमारा वार्षिक मेला रखता है मंदिर में, कम से कम आठ साल इस मंदिर के अंदर कमेटी अध्यक्ष रहा हूँ, बाबा रामदेव हाजम पीर कमेटी अध्यक्ष।
अच्छा। अच्छा। हम्म हम्म।
यहाँ मतलब हर साल मेला का आयोजन होता है, उस आयोजन संबंधित यहाँ के विकास संबंधित कार्य मैंने आठ साल तक किए हैं यहाँ। उसके बाद में राजनीतिक क्षेत्र के मैं के अंदर भी हमारा देखो रुचि है, लगाव है राजनीतिक क्षेत्र मान लो सार्वजनिक जीवन जीने की, लेकिन वो परिस्थिति के तहत धीरे धीरे उसमें ढलने की जा रहे हैं।
हम्म हम्म।
लेकिन आज सबसे बड़ी बात है, मैंने एक चुनाव क्षेत्र मैंने एक ही लड़ा है सिर्फ।
कौन सा?
मैंने एक सबसे छोटा चुनाव लड़ा है वार्ड पंच का।
अच्छा।
वो 2014 में मैंने चुनाव लड़ा था वो।
जीते क्या?
बिल्कुल जीते थे। उसमें क्या है कि वो मैं वो चुनाव लड़ा था, बड़ा ही संघर्षशील चुनाव लड़ा था।
हम्म।
उसमें यह था कि हमारे जो वार्ड है उस वार्ड के अंदर वार्ड पंच जिसको निर्विरोध रख दिया गया था, पूरे वार्ड वाले लोगों ने मिलकर के उसको निर्विरोध रखा था वार्ड पंच। उसके बाद में परिस्थिति जनरल की सीट थी, ओबीसी को रखा गया तो हमें वो भी मलाल थी।
अच्छा, एक बात ये बताएं, आप राजपूत से आते हैं ना, तो ये जो आरक्षण है ये योग्यता को खा जाता है, मेरा मेरा ही मानना है खुले तौर पर, भले कोई ऐसे हो ना, तो आपका क्या नज़रिया है इस पे, आरक्षण पे?
हम्म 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 हम्म। देखिए, आरक्षण में सबसे बड़ी बात तो ये है कि आरक्षण होना चाहिए आर्थिक आधार पर, क्योंकि आरक्षण से या राजपूत हो, जाट हो, बामण हो, बलाई हो, जो भी काम है, हर मतलब जो जात है उसमें गरीबी गरीबी कोई जात देख करके नहीं आती सर।
हम्म, हाँ वो सब कहते हैं, हाँ। हम्म नहीं आते बहुत
गरीबी हर जगह है, ब्राह्मणों में भी है, जाटों में भी है, राजपूतों में है, बलाई में भी है, सब में है। अब जो पीछे जो प्रावधान था, वो पिछड़ी जो जातियां थी उनको आरक्षण दिया, वो सही था, उस उस टाइम सही था।
उस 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 जमाने उस जमाने के हिसाब से दस पंद्रह, हाँ ठीक है, हाँ।
लेकिन आज इस हिंदुस्तान में बहुत ही ज़रूरत है कि इसकी जो आरक्षण है इसको कुछ कुछ चेंजिंग होना चाहिए।
हम्म तो ये आज किसी को कोई अवसर लेने से रोक तो सकता नहीं, आप पढ़ सकते हैं, आप कहीं जा सकते हैं, तो कोई रोकता नहीं है।
नहीं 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 रोक, नहीं नहीं नहीं, हाँ बिल्कुल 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 समानता है।
अगर आ, आप अगर कुछ करना ही नहीं चाहते तो फिर आ, उस उसमें किसी का दूसरे का दोष नहीं है ना।
नहीं नहीं, पूरी पूरी समानता है आज के दिन।
हाँ
आज कहीं भी कुछ भी देख लो, आज वो पहले जो मुद्दे होते थे स्वास्थ्य तो है, वो सिस्टम है, बिल्कुल नहीं है कहीं भी, हमारे बिल्कुल नहीं है, सब एक जगह रहते हैं, भाईचारे से रहते हैं।
हमारे एरिया में तो है नहीं, भाई कहीं दूर होगा तो होगा। तो आप पढ़े, परेशानी से गुजरे, तो आपको शिक्षा के महत्व का पता है, है ना?
बिल्कुल बिल्कुल।
तो फिर भी कई लोगों के पास संसाधन होते हैं, फिर भी वो पढ़ना नहीं चाहते, लापरवाही करते हैं, घर वालों के पैसे उड़ा देते हैं हमारे, और कुछ कह दें घर वाले तो आत्महत्या।
देखिए, वो उनकी नादानी है, आज वो लोग नहीं समझते हैं।
हम्म
आ, वैसे नहीं है कि मैं, हमारे भी दो बच्चे हैं, बच्चों को मैं रोज़ यही की शिक्षा देता हूँ कि बेटा ये आज आपका जो जीवन है, आज का जो ये टाइम है बड़ा ही अनमोल है, इसका यूज़ कर लो आप, नहीं तो आने वाला जो भविष्य बाद में सबको पता चलता है।
हम्म हम्म
बच्चे तो सभी रहते हैं, हम भी बच्चे थे, हम भी नादान थे, हम भी नहीं सोचते थे इतना, लेकिन बच्चों का वो स्वभाव होता है।
हम्म
लेकिन मैं तो सभी को एक ही शिक्षा दूंगा कि शिक्षा से बढ़कर के कुछ नहीं है। माँ बाप के पैसे व्यर्थ में न गंवाए, जहाँ भी शिक्षा ले आप बड़ी मेहनत और लगन और रुचि से शिक्षा ले।
कोई बिंदु जिस पर बोलना चाहें आप?
बिंदु देख, नहीं नहीं, वैसे सभी बातें आ गई, लेकिन बिंदु ये है कि मैं आपको एक सोशल मीडिया संबंधित क्षेत्र के अंदर है, इसमें आपको कुछ अपने विचार रख देता हूँ, और आपको अच्छा लगे तो ठीक है।
सब बातें आ गई? हम्म हम्म जी ज़रूर। हम्म
आज के ज़माने में क्या है कि सबसे बड़ी जो स्थिति है सामाजिक, जो अपने मेल मिलाप की, देखो आज के ज़माने में जो ये अपने स्मार्टफोन वगैरह मोबाइल वगैरह चले ना, ये वैसे बहुत ही अच्छी चीज़ है और हमारे मतलब अगर सही ढंग से इनका यूज़ लेते हैं तो बहुत अच्छा कार्य करते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
लेकिन आज के ज़माने में ये स्मार्टफोन हैं, वो अगर बुराई की तरफ चले जाएँ तो बुरे भी बहुत हैं।
जी। ये समुद्र की तरह इसमें सब कुछ है, ग्रहण किसको क्या करना है।
हाँ, सब कुछ है जो है इसमें, हाँ इसमें विष भी है, इसमें अमृत भी है।
हाँ। हम्म।
लेकिन मैं युवा वर्ग को विशेष करके यही कहना चाहता हूँ कि इस फ़ोन का मिस यूज़ ना करें, क्योंकि जो लोग ज़्यादातर बच्चे हैं क्या है कि इस क्षेत्र में अब माँ बाप को बोलते हैं हमें फ़ोन चाहिए पढ़ाई करने के लिए, फ़ोन चाहिए, ऑनलाइन हम क्लासें लेंगे, ऑनलाइन पढ़ेंगे, माँ बाप तो बेचारा ला के देंगे, चाहे एक रुपया भी किसी के पास नहीं हो फिर भी ला के देंगे।
जी। हम्म।
लेकिन ज़्यादातर देखने को मेरे को ये मिलता है कि ज़्यादातर बच्चे लोग हैं इसका मिस यूज़ करते हैं।
जी जी।
तो इसका बहुत ही अपने समाज और हमारे ऊपर बहुत बुरा प्रभाव इसका पड़ रहा है। सबसे बड़ा तो ये पड़ रहा है कि बच्चे बच्चा अपने माँ बाप से दो मिनट बात करने के लिए ही टाइम नहीं है।
अभी पिछले दिन एक घटना है कि एक लड़का जो है वो यूट्यूब से देख देख के वीडियो, उसने फिर हैकिंग करना शुरू किया, अपने माता पिता के, पिता के फ़ोन में कुछ डाल दिया एप्लीकेशन। फिर पिता क्या बात करते हैं, क्या मैसेज करते हैं, सब कुछ। फिर पिता को कहता है कि मेरे पास तेरे सारे रिकॉर्ड है, तेरी गर्लफ्रेंड का मेरे को पता है ना, झूठी धमकी दे रहा है, मैं तुम्हें मारूंगा, ये करूँगा।
ना। हम्म, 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 हम्म,
पिता पुलिस में गया, कहता है तुम आज पुलिस के पास गया, मेरा तेरा सारा रिकॉर्ड मेरे पास है। फिर बाद में पता चला घर वाले ने कहा तुम्हारा बेटा ही कर रहा है, कहता है ऐसा कहीं नहीं रिश्ता।
हम्म, हम्म,
तो बड़ा चालू था, मतलब जब जरूरत पड़े तब फ़ोन जो है वापस रख देता।
हम्म,
तो बाद में उसको समझाया कि ऐसी चीज़ें ठीक नहीं। तो ये जो है ना, ये मानसिकता कब प्रकट होती है, तब वो अकेला रहता है, जब उसे समय ज़्यादा मिलता है और अच्छी संगत नहीं मिल पाती है, एक दिशा में चलता था, घर वालों की उदासीनता रहती है, है ना।
हम्म। हाँ नहीं वो बात सही है आपकी, लेकिन इसमें एक चीज़ और रहता है ना तो साथ में, अब घर वालों की उदासीनता के बारे में आपने पूछा, भाई चलो ठीक है घर वालों की उदासीनता, अब मेरे को एक बताओ, मेरा बच्चा है, अब ये रूम है, इस रूम में वो एकांत में पढ़ाई करने के लिए हमने तो उसको फ़ोन भी ला करके दे दिया, वो पढ़ाई करो, एकांत में छोड़ दिया।
हम्म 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 हम्म,
अब हमें क्या पता वो फ़ोन में क्या कर रहा है।
जी। सही है। <laughs> हाँ माहौल।
घर वाला की उदासीनता आप इसीलिए नहीं कर सकते ना, भाई पढ़ाई कर रहा हूँ, हाँ मैं पढ़ाई कर रहा हूँ, हाँ डिस्टर्ब भाई ऐसे कैसे करेगा डिस्टर्ब।
हाँ, डिस्टर्ब तो नहीं करना ना हमें। हम्म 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 हम्म।
लेकिन विशेष तौर के जो बच्चे जो नादान है उनको ही हम ये सोचना चाहिए कि हमारे माँ बाप कितनी मेहनत करके कितनी मुश्किल से हमें पढ़ा रहे हैं और ये फ़ोन भी हमें ला करके दे रहे हैं, आने वाला भविष्य हमारे लिए बहुत ख़राब होगा।
अच्छा, एक जो नशा है, नशा भी जो है परिवार को बर्बाद कर देता है, अ, रिश्ते ख़त्म कर देता है, आर्थिक रूप से कमज़ोर हो जाता है और शारीरिक रूप से भी दुर्बल हो जाता है आदमी।
हम्म,
तो अ, इज्जत चली जाती है वो अलग बात है ना।
हम्म।
इस पर भी कुछ बोलना चाहें?
देखिए नशा हमारे समाज की सबसे बड़ी बुराई है।
हम्म
नशा जिस घर के अंदर ये जो शराब मान लो या किसी भी कोई भी चीज़ का नशा मान लो, अमल मान लो, डोडा मान लो, जिसके अंदर ये चला है, पहले तो क्या है कि ये शौक शौक में पिया जाता है।
हम्म
जैसे दो पाँच बस दोस्तों के अंदर बैठ गए, अरे यार लो चलो कर लेते हैं थोड़ा एंजॉय, हाँ थोड़ा एंजॉय कर लेते हैं, एंजॉय कर लेते हैं।
फ्री में भी दे देते हैं वो लोग।
उसमें क्या है कि थोड़ा थोड़ा हंस उस स्थिति में वो सीख जाते हैं।
हम्म
सीख जाने के बाद में परिस्थिति ये आती है कि उसके बाद में उसको छोड़ना बड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि वो उसके अधीन हो जाता है।
हम्म हम्म
अगर आप मेरा खुद का पर्सनल अगर आप एक छोटा सा इंटरव्यू लेना चाहते हो तो मैं आपको ये बता दूं कि बचपन में मैं जब
हम्म
आठवीं क्लास में पढ़ता था तो मैंने एक चीज़ देखा, बचपन बच्चा के बच्चे का दिल है वो बड़ा कोमल होता है, वो जो देखता है कि चीज़ को देखता है कि इसमें ये क्या है, इसको मतलब वो ऑटोमेटिक कैच करने की कोशिश करता है कि यार क्या है।
हम्म। हम्म। उत्सुक बहुत होता है हाँ। हाँ हाँ। हम्म।
तो मैं साइकिल लेकर के जाता था विद्यालय में, मैं देखता था कि ये जो पहले चल रही थी ये पुड़िया वगैरह, पान पराग वगैरह और, और कुछ, तो कई बच्चे क्या है कि वो खा करके वो थूकते थे, लाल लाल थूकते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं देखता हूँ यार ये बच्चे को कितने इस पार क्या खा रहे हैं, कैसे थूक रहे हैं, या वो मैं उसकी तरफ आकर्षित होने लगे कि यार हम भी खाते हैं, इसमें ये होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो क्या कि नादानी है।
हम्म।
बाद में तो मैं भी पछताया कि अपन गलत लाइन में चले गए। अब जो लग जाती है उसके बाद में हम पछताते हैं, पछताने क्या होता है, पहले ही सोचना चाहिए थे हमें कि हम गलत हैं।
हम्म। हम्म। जी जी जी।
तो बहुत बढ़िया है समाज को। मैं तो यही कह रहा हूँ कि कहना चाहता हूँ कि इस नशे के क्षेत्र में तो बच के जितना रहे वो बहुत अच्छा है।
हम्म। अच्छा <clears throat> हर समाज में कुरीतियाँ होती है ना, तो आपके नज़रिए से आपके राजपूत समाज में कुछ आपको लगता है कि कुछ सुधार होने चाहिए, इन प्रथाओं का ज़्यादा विरोध होना चाहिए, बंद हो जानी चाहिए, ऐसा कुछ है क्या?
देखिए हमारे राजपूत समाज में जो कुर्तियाँ हैं वो एक तो दहेज प्रथा है।
दहेज प्रथा, ठीक।
दहेज प्रथा के क्षेत्र में क्या है कि बच्चियों का जो अब सबसे बड़ी बात ये रहती है कि वैसे तो आजकल बच्चियों की कमी है, ब्याह शादी होना भी बड़ा मुश्किल हो गया है, लेकिन आज सबसे बड़ी यह है कि कोई भी बच्चा नौकरी लग गया, नौकरी लगने के बाद में उसकी डिमांड एक ही रहती है कि भैया हमें तो गाड़ी ग्यारह लाख रुपए चाहिए।
हम्म हम्म, मुश्किल हो गया हाँ। हम्म हम्म। <laughs>
अब बच्चे मान लीजिए कि बच्ची को पढ़ाया लिखाया इतना बड़ा किया, वो माँ बाप बेचारे बड़ी मुश्किल उसको शिक्षा दी, उसके बाद में वो यही चाहते हैं कि हमारी बच्ची अच्छा इसको रिश्ता मिले, अच्छा सिस्टम हो, अच्छी जगह हो, और उसके बाद में उसकी डिमांड कर दे तो वो बेचारा कहाँ से देगा।
हम्म हम्म। जी जी। और एक बात और, एक बात दहेज दे भी दिया फिर उनका लालच बंद नहीं होता, मानसिक प्रताड़ना मिलती रहती है उम्र भर।
बिल्कुल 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 ऐसा होता है। तो मैं तो यही कहता हूँ भाई, सामाजिक क्षेत्र में ऐसे लोगों का तो बहिष्कार करो जो लोग लालची टाइप के होते हैं, तो दहेज मांगते हैं, उसको बच्ची दो ही मत, ऑटोमेटिक ही सुधर जाएगा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और आजकल एक सबसे बड़ी एक चीज़ और हो रही है, मतलब इस समाज के अंदर किसी भी समाज में देख लो आप, राजपूत समाज एक को मत लो, एक सबसे बड़ी ये आ रही है जो आटा साटा, आटा साटा जो पड़ता है ये सबसे बड़ी समाज के लिए दीमक बन गई थी थी बंद हो गई, आज ये दीमक बन गई।
हम्म। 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 हम्म हाँ। वो आज से चालीस साल पहले भी, पचास साल पहले भी थी, बंद हो गई बीच में, लेकिन अब अब वापस चालू।
पहले मेरा आज में फर्क था, पहले क्या है कि ये शिक्षा की ज़्यादातर शिक्षित नहीं थे, अब अपनी जो भाण बेटियां थी या कोई बुजुर्ग थे वो सब थोड़ा अशिक्षित थे, कुछ जानते नहीं थे, भोले डाले थे, जहाँ भी एडजस्ट कर लेते थे।
हम्म। हाँ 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 हाँ।
आज क्योंकि बच्चियाँ B A M A B Ed बड़ी मतलब आगे एक्सपर्ट भी हो गई, पढ़ ली।
हाँ हाँ।
अब अपन क्या करते हैं कि ये आटा साटा जो प्रथा होती है ना, उससे चलो ठीक है, कहीं भी एक एक शादी नहीं टूटती, कई शादियाँ टूटती है इसमें।
हम्म। सारे हाँ, वो, वो उसको मारेगा, वो उसको मारेगा, हाँ हाँ।
हाँ, तो इस प्रथा के प्रति समाज को बहुत ही सजगता से सोचना चाहिए।
हम्म।
हाँ चलो ठीक है, मेरे बच्चा है यार, उसका रिश्ता नहीं हो रहा है, आप एक काम करो इधर से करवा दो, ऐसे करवा दो, अरे कुछ भी हो, होता है या ना होता उसको छोड़ो, लेकिन अपनी बच्ची का, दूसरी की बच्ची का जीवन नरक क्यों बनाते हो?
हम्म, कई रिश्ते टूट जाते हैं भविष्य में।
हाँ कई रिश्ते टूट जाते हैं। तो इसके प्रति अब सबसे बड़ी बुराई ये अब पनप रही है, बहुत ज़्यादा पनप रही है इस टाइम, इसको रोकना चाहिए।
हम्म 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 हम्म, रोकना चाहिए।
चलो अच्छी बात है, आपने काफ़ी बिंदु पर बात आपने रखी। और कोई बात जो खटकती हो आपको?
<laughs> नहीं नहीं नहीं, हमें तो जो आपने वन पॉइंट दो चार आपने पूछा है वो हमें जो खटक रही थी अपने विचार हमने रखे हैं।
बोल। नहीं अच्छी बात है हाँ। नहीं नहीं सही है। नहीं सही है। फिर वीडियो भी काफ़ी लंबा हो जाता है ना।
हाँ हम्म, हाँ
अच्छा अच्छी तरीके से बातें रखी और वाणी जो है प्रखर है प्रवक्ता है और आशा करता हूँ कि राजनीति में आप अभी युवा हैं तो प्रयास कर रहे हैं हो सकता है सफल हो जाएं। क्यों? देखो राजनीति में क्या होता है, हाथ जोड़ने से कुछ नहीं मिलेगा।
बिल्कुल देख हाँ
राजनीति जो आगे चल रहा है उसको खींचना, उसके पीछे लगना, मौका देखती आप, आप चढ़ जाना घोड़े पर, यही होता है राजनीति में कि भाई ये मेरे को जगह देगा, नहीं मिलेगी जगह।
हाँ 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 हाँ, हाँ, नहीं नहीं वो जगह वाली बात नहीं है। हमारा जो लक्ष्य है, हम सामाजिक क्षेत्र में सेवा भाव की जो है अपनी, बिल्कुल बहुत बढ़िया है।
<laughs> अच्छा वृक्षारोपण में कैसी रुचि है? हम्म।
हमने पीछे भी हमारे एक यहाँ नरपत सिंह जी शेखावत हैं उदयपुर के अंदर है, पहले तो वो नेवी में अफसर थे, आज उनका अच्छा बिजनेस है।
हम्म। हम्म।
मकराना के अंदर उनका मतलब ये मकरा जो पत्र वगैरह है उनका फैक्ट्री वगैरह काफ़ी बड़ा मतलब बिजनेसमैन है, वो पैसे वाले फर्म है।
हम्म। अच्छा जी। हम्म।
मतलब हमारे गांव के, अभी आप ये भी पूछ रहे थे कि आपके गांव में कोई बड़ा पैसे वाला कोई सिस्टम हो, तो हमारी नज़र में ये नरपत सिंह जी एक, एक ऐसे हैं जो बाहर जा कर के बहुत बड़ा अपना नाम रोशन किया।
हम्म। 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 हम्म।
उसने उन्होंने यहाँ सेवद के अंदर, आसपास के सेवद में भी नहीं, उनका लक्ष्य रहता है हर वर्ष 500-700 पेड़ लगाऊं।
अच्छा।
पिछली बार उन्होंने मेरे से आज के 2-3 साल पहले मेरे को बोला, यार अपने सेवद में भी आप पेड़ संबंधित लगाओ तो और को करे, आपकी रुचि में मेरी बहुत ज़्यादा रुचि है।
हम्म। हम्म।
हमने ये जो यहाँ बगीचे है, मंदिर है, बीड़ परिसर विद्यालय में आप अभी आए थे, यहाँ से देखे होंगे नीम के पेड़ लगे हुए हैं, वो सारे के सारे 250 नीम के पेड़ मैंने लगवाए हैं।
हम्म। हम्म। हाँ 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 हाँ। हम्म।
भाई आर्थिक स्थिति हम नहीं कर सकते, वो पैसे इन्वेस्ट नरपत जी ने किए, लेकिन आपने हमने लगाव से लगाए और 250 पेड़ लगाए, उनमें से लगभग 200 सवा दो सौ पेड़ लग भी गए।
नहीं, हाँ। अच्छी बात है।
और पेड़ों के प्रति तो बहुत ज़्यादा उत्साह रहता है और सबको पेड़ लगाना तो बहुत ही ज़रूरी है।
हम्म, होना भी चाहिए ना। तो अच्छी बात है, कभी उनका भी साथ साथ कर लेंगे।
बिल्कुल।
अच्छा आपकी तरफ से समाज के नाम संदेश, अपने परिवार समाज के नाम जो भी।
देखो मैं तो परिवार और समाज के नाम संदेश संदेश तो मैं यही देता हूँ कि जो ये कुरीतियाँ बुराइयाँ हैं इनको छोड़ करके और अपने देश और अपने समाज के विकास के प्रति सजगता रखें, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधा लगाएं, देश के प्रति सोचें, यही सभी संदेश दे रहा हूँ समाज।
हम्म। चलो अच्छी बात है, आपने समय दिया इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और समय मिलेगा तो फिर कभी साथ साथ कर लेंगे। क्यों? नमस्कार, जय राम जी।
नमस्कार, जय राम जी।